हेलो एवरीवन, इस ड्रामा के नेक्स्ट पार्ट में आप सभी का स्वागत है। इसकी स्टार्टिंग सबसे पहले इंजेंग से होती है, जो कि श्वान को वापस लेने फिफ्थ प्रिंस के साथ गया हुआ होता है। श्वान की सिस्टर श्वान को भेजने से मना कर देती हैं और साथ में इंजेंग से अपने प्यार का इजहार भी कर देती हैं कि उन्हें इंजेंग पसंद है। तभी इंजेंग मना करता है कि I am really really sorry, but मुझे अपनी वाइफ ज़्यादा पसंद है और मैं उसे छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हूँ। तभी वो कहती हैं कि सोच लो। इंजन कहता है कि मैंने अपने पहले जवाब में ही सोच लिया था। इसके बाद शुआन भी जाने से मना कर देती है। आफ्टर that fifth Prince को लगता है कि अब वो नहीं कुछ करना पड़ेगा because सारी गड़बड़ी तो उन्हीं की वजह से हुई है। आफ्टर that वो शुआन को मनाने के लिए काफ़ी मेहनत करते हैं, जोकरों की तरह तैयार होकर उसके सामने डांस भी करते हैं और उसे प्रॉमिस करते हैं कि मैं तुम्हें कभी भी अपसेट नहीं करूँगा, I am really really sorry, please वापस चलो ना, अगर तुम नहीं गई तो पता है मेरे साथ क्या होगा, मुझे डैड एक्सपेल कर देंगे। यहाँ पर शुआन मान जाती है और कहती है कि ठीक है, मुझे पता है कि हमारी मैरिज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों स्टेट के लिए, सो मैं किसी को ऐसे ही मरने नहीं दे सकती। इसके बाद शुआन भी जाने के लिए तैयार हो जाती है और इसी में ये सभी सेलिब्रेट करते हैं। हम बात करें तो इंजेंग को अल्कोहल ज़रा भी हज़म नहीं होती। इसके बाद जब वो अल्कोहल कंज्यूम करता है तो टाइम ही ड्रंक हो जाता है। उसके रूम में लेकर जाते हैं, तभी लीवी उसका ख्याल रखती है और कहती है कि आप ठीक तो है ना। तभी यहाँ पर इंजेंग अभी पूरे टोटली नशे में होता है तो वो लीवी को देखता है और कहता है तुम मुझे हेट करती हो ना। लीवी कहती है कि मैंने कब कहा। इंजेंग कहता है कि तुम मुझे हमेशा इग्नोर करती हो और हमेशा घर जाने की बात करती हो, मतलब तुम मुझे हेट करती हो। लीवी कहती है कि ऑफ कोर्स not, आप काफ़ी अच्छे इंसान। इसके बाद यहाँ पर इंजेंग पहली बार लीवी को किस करता है और किसके साथ ही बेहोश हो जाता है। तभी यहाँ पर लीवी एकदम सरप्राइज और शॉक हो जाती है। इसके बाद वो सुबह होने का वेट करती है ताकि वो एक स्टेटमेंट ले सके कि अगर उसने ऐसा किया क्यों। सुबह होते होते इंजेंग को कुछ भी याद नहीं रहता कि उसने लीवी को किस भी किया था, ये भी हुआ था। लीवी कहती है कि आपको कुछ याद है रात में आपने क्या किया था। इंजेंग कहता है कि मैं ड्रंक था, उसके बाद हम सो गया, उसके बाद कुछ हुआ भी नहीं। लीवी को गुस्सा आता है कि आखिर ये सब ऐसा क्यों कर सकते हैं, इनको कुछ याद क्यों नहीं है। इसके बाद लीवी पूरे टाइम इंजंग से गुस्सा रहती है बिकॉज इंजंग को कुछ भी याद नहीं था कि उसने रात में क्या किया था। आफ्टर दैट हम किंग को देखते हैं। पता चलता है कि, कि शिन स्टेट को जिन स्टेट का बहुत सारा टैक्स चुकाना है, मतलब उन्होंने बहुत सारा उनसे लोन लिया था। यहाँ पर सेकंड प्रिंस जो कि क्राउन प्रिंस हैं उन्हें इसकी जिम्मेदारी दी जाती है और वो कहते हैं कि डैड चिंता मत करिए, सब कुछ सही हो जाएगा। इसके बाद किंग अपने बाकी प्रिंस को देखने के लिए उनके स्कूल सेशन में जाते हैं। यहाँ पर टीचर उन सभी से क्वेश्चन पूछते हैं तो फिफ्थ प्रिंस का आंसर रहता है कि मैं जवाब दूँ। तभी टीचर कहते हैं कि ऑफकोर्स प्रिंस आप देख सकते हैं। तो प्रिंस कहते हैं कि मुझे नहीं आता, ना ही मैं बताने वाला हूँ। तभी किंग ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं कि इतने एरोगेंट बच्चे मेरे तो नहीं हो सकते। जब वो मारने के लिए आगे बढ़ते हैं तो उनकी सिक्योरिटी उन्हें रोक लेते हैं और कहते हैं कि माय लॉर्ड प्लीज़ रुक जाइए।
इसके बाद टीचर जाकर इंजंग से सवाल पूछते हैं, तभी इंजंग काफ़ी अच्छे से उसे एक्सप्लेन करता है और आइडिया भी देता है कि आखिर हम उनका जो लोन है कैसे चुका सकते हैं। डैड को काफ़ी अच्छा लगता है और आफ्टर that वो इंजंग से पर्सनली बात करने के लिए उसे बुलाते हैं और कहते हैं कि अगर तुम्हारे पास कोई आइडिया है तो तुम मुझे बता सकते हो। तभी इंजंग कहता है कि हाँ डैड, मेरे पास आइडिया है। तभी इंजंग उन्हें बताता है कि हमें दरअसल अपने पैलेस के एक्सपेंस कम करने पड़ेंगे, मतलब इतना फालतू का खर्चा जो हमारे पैलेस में होता है उसे बंद कर देना चाहिए। हमें उतना ही खाना खाना चाहिए जितना कि इतने में हमारा पेट भर सकता है, बिकॉज मोस्टली फूड तो वेस्ट ही हो जाता है। जो बेकार खर्चे हमारे रहने में होते हैं वो भी हमें नहीं करना चाहिए और आगे से ज़्यादा एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी महल में नहीं होगा। तभी उसके डैड इस बात से अप्रिशिएट करते हैं कि हाँ ये आइडिया ठीक है। रूल लागू हो जाता है कि कोई भी अब ज़्यादा खर्चा नहीं करेगा और इसके बाद सभी को खाने की कमी पड़ने लगती है। यहाँ पर सभी परेशान रहते हैं कि हम खाएं तो क्या खाएं। उसके बाद हम हाउजिया को देखते हैं जो कि सेकंड प्रिंस से काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर हो रही होती है। यहाँ पर सेकंड प्रिंस उसे आज खाने के लिए भी अलाउ नहीं करते और कहते हैं कि पता है ना कि आखिर महल में कितनी कमी चल रही है, तो तुम्हारे ना खाने से कुछ नहीं होने वाला। तभी हाउजिया कहती है कि माय लॉर्ड मुझे माफ़ कर दीजिए अगर मुझसे कुछ हुआ है। इसके बाद सेकंड प्रिंस वहाँ पर ग्लास तोड़ देते हैं और कहते हैं तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे सामने कुछ बोलने की। सेकंड प्रिंस की फर्स्ट वाइफ को देखते हैं जो कि इस बिहेवियर से काफ़ी शॉक होती हैं और उन्हें दरअसल हाउजा के लिए बुरा लग रहा होता है कि आखिर माय लॉर्ड ऐसा कैसे कर सकते हैं, खाना खाना सभी को अलाउ होना चाहिए, पर वो कुछ कह नहीं पाती। तभी हम फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जो कि बहुत सारा टेस्टी खाना लेकर सीधा शॉन के पास आते हैं और कहते हैं कि टन टन। शॉन कहती है इतना टेस्टी खाना कहाँ से आया, महल में तो कुछ बन भी नहीं रहा। अभी यहाँ पर वो कहते हैं कि मैंने सिर्फ कुछ चीज़ें बेची हैं, उसके बाद आ गया। तभी शॉन भागकर अपने कुछ फाइटिंग इंस्ट्रूमेंट्स को देखती है जिनमें से सारे के सारे गायब होते हैं। इसके बाद वो कहती है कि मैं तुम्हें जिंदा मार दूंगी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे छोटे छोटे से बेबीज को बेचने की, तुम कितने क्रूअल हो और अब तुम सिर्फ और सिर्फ मना डिजर्व करते हो और इसके अलावा कुछ भी नहीं। इसके बाद फिफ्थ प्रिंस कहते हैं कि शॉन मुझे माफ़ कर दो please, I am really really sorry, मैं तुम्हारे सारे बेबीज को वापस ले आऊँगा, आई प्रॉमिस, और आगे से ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा। तभी शॉन कहती है कि वापस तो लाना ही पड़ेगा, अगर तुम वापस नहीं लाए तो तुम्हारा सर और मेरी तलवार यही तुम्हारे लिए काफ़ी है। तभी यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस डर जाते हैं और कहते हैं कि प्लीज़ मुझे किक मत करना, मैं तुम्हारी सारी चीज़ें वापस ले आऊँगा। तभी हम यहाँ पर लिगवी को देखते हैं जो कि पैलेस में ही सब्जियाँ उगाना स्टार्ट करती है। यहाँ पर हम थर्ड प्रिंस को देखते हैं जहाँ पर उनकी सारी वाइफ इतना कम कम खाना मिलने की वजह से काफ़ी परेशान थी। थर्ड प्रिंस की कुछ बाकी की और वाइफ भाग कर आती हैं और काफ़ी टेस्टी खाना लेकर आती हैं। तभी थर्ड प्रिंस कह रहे होते हैं कि तुम ये सब नहीं खा सकती और ये काफ़ी महंगा होगा। तब यहाँ पर उनकी सारी वाइफ उन्हें धक्का देकर साइड कर देती हैं और कहती है कि आप हटिए ना, आप स्टूपिड हैं, स्टूपिड ही रहेंगे। तभी यहाँ पर उनकी सारी वाइफ मिलकर सेलिब्रेट करने लगती है। ली वही अपने पैलेस में सब्जियां उगा कर अपनी सारी फ्रेंड्स को भेज देती है और यहाँ पर हम थर्ड प्रिंस की सारी वाइफ्स को देखते हैं जो कि टंकी फुल कर आराम से बैठी हुई होती हैं। और इसके बाद हम थर्ड प्रिंस को देखते हैं जो कि इन सभी को खाने पर इन्वाइट करते हैं और कहते हैं कि तुम सब लोग खा क्यों नहीं रही हो। तभी उनकी वाइफ कहती है इनोसेंट बनते हुए कि नहीं माय लॉर्ड, हम कैसे खा सकते हैं, ये तो सिर्फ और सिर्फ आपका फूड है, आप इसे खाइए, हम भूखे पेट सो जाएंगे।
तब यहाँ पर थर्ड प्रिंस इमोशनल हो जाते हैं और कहते हैं कि हाउ स्वीट, तुम सभी कितनी अच्छी हो, इसीलिए तुम सभी की सभी मेरी वाइफ हो, मेरी जान हो, इसीलिए मैं तुम सबसे इतना प्यार करता हूँ। तब यहाँ पर उनकी वाइफ अंदर ही अंदर उन्हें कर्ज कर रही होती हैं कि स्टूपिड कहीं का, कभी तो हमारी चीज़ों का ख्याल रखता नहीं है और हमेशा हमें इस पैलेस में बंद कर कर रखता है। मन किया तो एक दिन हम सभी मिलकर तुम्हें मार डालेंगे, पर छोड़ देते हैं बिकॉज आखिर जब तुम मर जाओगे तो हम कहाँ जाएंगे। हम बात करें तो उसकी वाइफ उसे टोटली स्टूपिड समझती हैं और उसका ज़रा भी लिहाज नहीं करती। और इसके बाद इन सारे एक्सपेंस को बचाकर और साथ में कुछ मार्केट डेप्ट को कलेक्ट करने के बाद काफ़ी सारी मनी कलेक्ट हो जाती है। आफ्टर दैट किंग इन जैंग और थर्ड प्रिंस को ये ऑर्डर देते हैं कि उन्हें जाकर ये सारी मनी जिन स्टेट के किंग को सबमिट करनी है। इसके बाद ये दोनों लो प्रोफाइल बनाकर अपने रास्ते जाने लगते हैं। तभी यहाँ पर कुछ लुटेरे उन पर अटैक कर देते हैं और यहाँ पर इन जैंग उन सभी को सबक सिखाता है और उन्हें मार मार कर ठीक कर देता है। तभी थर्ड प्रिंस सरप्राइज होते हैं और कहते हैं कि इन जैंग तुम तो बीमार रहते थे ना, तो तुम इतना सब कैसे कर सकते हो? इंजैंग कहता है कि दरअसल मैंने सब कुछ सीखा हुआ है, बस मुझे अपनी लो प्रोफाइल रखने में काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए मैं कभी शो ऑफ नहीं करता। तभी थर्ड प्रिंस कहते हैं कि सच में I am really surprise. इसके बाद ये सब एक होटल में जाते हैं। यहाँ पर थर्ड प्रिंस को कुछ ब्यूटीफुल लेडीज़ दिखती हैं तो जाकर कहते हैं कि हाय ब्यूटीफुल, कैसी हो तुम लोग, तुम लोगों को पता है कि मैं कौन हूँ? मैं थर्ड प्रिंस हूँ, वो भी शिन। इसके बाद इंजैंग उसे रोक लेता है और कहता है कि ठरकी कहेंगे तुम्हारे पास ऑलरेडी इतनी सारी वाइफ्स हैं और तुम्हें और वाइफ चाहिए। तभी यहाँ पर थर्ड प्रिंस का जवाब रहता है कि, कि ब्यूटी जितनी हो उतनी ज़्यादा अच्छी लगती है और मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि मेरी कुछ और वाइफ भी बन जाए। तभी यहाँ पर इंजैंग कहता है लेकिन मुझे है, तो चलो चलते हैं। बाद जिन स्टेट के किंग के पास जाते हैं। यहाँ पर किंग कहते हैं कि आखिर 40% ही तुम सभी ने वापस क्यों किया है, हमें पूरा का पूरा 100% चाहिए। जिन स्टेट के किंग को कन्विंस कर लेता है कि हम इंस्टॉलमेंट में सारे पैसे वापस कर देंगे। इसके बाद किंग भी मान जाते हैं बिकॉज इन जैंग काफ़ी अच्छे से उन्हें परस्यू करता है। उसके बाद इन जैंग फाइनली जिन स्टेट से वापस आ जाता है। यहाँ पर किंग इन जैंग के काम से काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं तो वो इन जैंग को उसका पर्सनल पैलेस भी दे देते हैं। इसके बाद इन जैंग लीवी को उस पैलेस में लेकर आता है। यहाँ पर लीवी काफ़ी क्लूलेस रहती है और उसे ये पता नहीं रहता कि इन जैंग उसे सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद करने लगा है। तभी यहाँ पर उसका सेक्रेटरी लीवी से कहता है कि मैडम आप इतनी क्लूलेस क्यों हैं, आपको ये समझ क्यों नहीं आता कि माय लॉर्ड आपको पसंद करते हैं। तभी यहाँ पर लीवी कहती है कि अ, आप मजाक मत करिए। तभी यहाँ पर इंजैंग से रहा नहीं जाता और लीवी से अपने प्यार का इजहार कर ही देता है कि तुम हमेशा मुझे इग्नोर क्यों करते हो, आई रियली लाइक यू, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी ऑफिशियल वाइफ बनो और मैं इस बात के लिए डैड को भी कन्फ्रंट करने वाला हूँ। तभी लीवे इस बात से कंफ्यूज रहती है कि वो क्या कहे, अगर उसे घर जाना है तो उसे इस बात को मना करना होगा। आफ्टर दैट हम लीवी को देखते हैं जो कि अपने फ्रेंड्स के साथ लंच पर होती है। तभी तभी सभी की सभी अपने हस्बैंड को कर्ज कर रही होती हैं। यहाँ पर हम थर्ड प्रिंस की वाइफ के बारे में बात करें तो हमेशा की तरह थर्ड प्रिंस को एन स्टूपिड कहकर बुलाती हैं और कहती हैं कि उन्होंने तो हमारा जीना हराम कर कर रखा है।
हर टाइम परेशान करता रहता है। तभी यहाँ पर शुआन कहती है कि प्रिंस तो एकदम स्टूपिड है, उन्हें तो मेरी बात माननी ही पड़ती है। यहाँ पर हम हाउजिया को देखें जो कि सेकंड प्रिंस से परेशान होती है, उन्हें कर्ज करती है और कहती है कि उसने तो मेरी जिंदगी नर्क बना कर रखी है। लीवे एकदम चुपचाप इन सभी की बातें सुन रही होती है। तभी वो सभी कहती हैं कि लीवे मुझे लगता है कि तुम्हें अपने मास्टर पे क्रश होने लगा है। तभी यहाँ पर लीवी कहती है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है। हाउजिया सारी बात समझ रही होती है। इसके बाद लीवे अपनी सारी बातें हाउजिया से शेयर करती है बिकॉज वो उसकी इकलौती बेस्ट फ्रेंड है। हाउजिया कहती है कि अगर माय लॉर्ड तुम्हें सच में इतना पसंद करते हैं और तुम्हें अपनी ऑफिशियल वाइफ बनाने तक को तैयार हैं तो मैं श्योर करती हूँ कि वो तुम्हें सच में बहुत प्यार करते हैं। उन्हें एक्सेप्ट कर लो, यही तुम्हारे लिए बेस्ट रहेगा। I know कि तुम्हें अपने घर वापस जाना है, उनकी वाइफ बनना भी तुम्हारे लिए उतनी अच्छी बात होगी। यहाँ पर लीवे हाउजिया की बात मानती है बिकॉज वो उसकी एक ट्रू फ्रेंड है, तो उससे अच्छा ही सजेशन देगी। लीवे भी इंजंग से अपने प्यार का इजहार कर ही देती है कि मैं कहीं नहीं जाने वाली and I really like you. इसके बाद इंजंग पहली बार लीवे को हक करता है। यहाँ पर इंजंग को देखते हैं जिससे कि फाइनली इनर कोर्ट में प्लेसमेंट मिल गई होती है, मतलब अब वो काफ़ी हाईली क्वालिफाइड पोजीशन पे पहुंच गया होता है। इसके बाद इंजंग अपनी डैड के पास जाता है और वो कहते हैं कि तुम कुछ भी मांग सकते हो। तभी इंजंग कहता है कि मुझे लीवे को अपनी ऑफिशियल वाइफ बनाना है। तभी उसके डैड पहले तो हाँ कर देते हैं, पर अगले ही पल जब इंजंग उनके पास दोबारा जाता है तभी वो कहते हैं कि तुम्हारी शादी हमने जिन स्टेट की प्रिंसेस से फिक्स कर दी है। तभी इंजंग इस बात से अपसेट होता है कि डैड आपने मुझसे प्रॉमिस किया था। तभी उसके डैड कहते हैं कि लीवे ही क्यों, वो तो एक स्टूपिड लड़की है, तो तुम उसे पसंद कैसे कर सकते हो। और इस बार इंजंग को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और अपने डैड से काफ़ी दो चार बातें कह देता है। इसके बाद उसके डैड उस पर गुस्सा होने लगते हैं, तभी क्वीन उन्हें रोक लेती हैं। तभी उसके डैड उसे ऑर्डर करते हैं कि तुम मानो या ना मानो, तुम्हारी शादी जिन स्टेट की प्रिंसेस से होने वाली है, सो यही तुम्हारे लिए बेटर है कि इस बात को जल्दी से जल्दी एक्सेप्ट कर लो। सो इसी के साथ हमारा ये पार्ट भी खत्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching.